तो गाईज यार आज से ठीक 6 महीने पहले हमने इसी जगे पर सोरूम से निकाल कर एक बाइक को जमीन के अंदर 6 महीनों के लिए दफन कर दिया था और आज ठीक उसी दिन उसको 6 महीने कम्प्लीट हो चुके है और आप लोगों का इंतजार भी आज खत्म होने वाला है आज हम उस नई नवेली बाइक को बाहर निकाल देंगे और आपको दिखाएंगे कि उसकी हालत अब कैसी हो गई है तो गाईज यार आप लोग यहां पर देखों कि यहां पर हम खड़े हैं देख उसी जगह के नीचे हमारी नई नवेली बाइक को हमने दपना है था और यहां पर एक बोड लगाए था रेस्ट पीश ओर देख थी 0601-2020 और आज हो चुकी है 0607-2020 यान कि पूरे के पूरे चैंवाई ने कंप्लेट हो गए और आज के दिन हम इस बाइक को निकालने वाले हैं और आपके तो सवालों के जवाब है वो सारे के सारे सवालों को जवाब आज मिलने वाले है क्या गाड़ी ज तो गाइस यार बाइक को निकालने के लिए हमारी जैसी भी यहाँ पर तयार है और आप लोग यहाँ पर देख सेकता हो इसी घड़े के अंदर यानि कि जो यहाँ पर जो सरपैस है इसके नीचे वो छे महीने से लगा तर दफन है वो बाइक तो फटाबड से उस बाइक को निकाल लेते हैं लेकिन मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि अगर मैं आप लोगों से पूछू कि छे महीने बाद अगर हम लोग आज इसको निकाल रहे हैं तो उस बाइक के बिलकुल सैप रहेगी या फिर वो जो बाइक है बिलकुल अच्छी कंडिशन के अंदर नहीं रहेगी या फिर उसका पूरा का पूरा कबाड़ हो जाएगा तो फटाबर से कमेंट कर दो और अब उसको निकालने का काम सुरू करते हैं तो गाइस सबसे पहले मैं क्या करता हूं इस बोर्ड को यहां से हटा देता हूं अब इसका कोई भी काम नहीं है और इसके नीच आई गर्मे के बाद बारिस आई बारिस इस जमीर के अंदर भी गई और पानी भी उस बाइक को लगा है और अंदर पहले से नमक मोजूद था तो गाइस अब उस बाइक की कैसी हालत हुई होगी तो गाइस अब हम क्या करते हैं हमारे यहां पर जैसी भी आ चुकी है और जै इंतजार किया उसके सिवा कुछ नहीं किया तो सबसे पहले लाइक का बटन दबाईए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो पास में बैल बटन है उसको भी दबाईए यह जो हमारे यूट्यूब की इतियास का सबसे सस्पेंसिव वीडियो है वो उसका परदा आज खुलन वाला है तो फटापट से यार सब्सक्राइब जिनों ने भी नहीं किया ना वह फटापट से कर दीजिएगा तो गाइस यार फाइनली आप सुरू करवा देते हैं इस जमीन की खुदाई को यह करो वाई तो भाई खुदाई हो रही है और आप देख सकते हैं कि यार मैं इस बड़े सारे गड़े के अंदर आ गया हूं और हो सकता है हमारी बाइक का पता नहीं कोई क्लच वायर है या कोई ब्रेक वायर है वह वायर आ चुका है और जहां पर मैं अभी बेठा हूना वहां नीचे हमारी बाइक हैं मैं तोड़ा हाथ से देखता हूं बाइक काम पर होगी हो सकता हमारी बाइक यही हो आप देखो क तो भाई आप लोग देखो कि हमारी बाई का पता नहीं यह ब्रेक है आगे वाला वो आ चुका है और नमक जो है अभी भी यहां पर लगा है लेकिन अभी भी हमारी बाई जमीन के अंदर तो होड़ी और खोते है और उसके बाद में देखते हैं कि बाई की क्या हालत हुई है खोदो तो गईज यहां पर दूसरी बार में जैसे ही यह पर यह चपू चला तो पूरी बाई का जो हैंडल है वो बहार आ चुका है आप देख सकते हैं कि पूरे दोनों दोनों आचुके हैं यानि कि अब हमें थोड़ा आराम से इसको खोदना पड़ेगा बाई को थोड़ इसी चोट के कारण यह बाहर आचुका है तो गाइस फाइनली खुदाई कंप्लीट हो चुके और बाईक के हमने रसा बांद दिया है और जैसी बेके भी अटेच कर दिया है और गाइस अब यह जैसी की ठोंड जैसे ही उची होएगी और हमारी बाईक थोड़ी देर के यहां पर बाहर आ जाएगी और उसके बाद हम देखते हैं कि उस बाईक की क्या क्या हालत खराब हुई उसकी टेंक गल गई या साइलेंचर गल गया या हमारी बाईक पूरी भी खत्म हो गई या फुर नहीं हुई तो बाहर निकालते हैं यास वान टो ट्रेज तो गैस यार हमारी बाईक जो है बहार आ चुकी है और आप देख सकते हैं कि बाईक की कंडिशन जो है ज्यादा खराब नहीं हुई है सोचने वाली बात है यार लेकिन अभी है ना हम इस बाईक को भाहर रखेंगे थोड़ा इंगे करेंगे कि गारी जो है चानू कंडिशन के अंदर हो रही है या नहीं क्योंकि आर बपना थे टाइम है तो गाइज यार फाइनल यह आपका और हमारा हम सब का जो इंतिजा था छे महीडों का वो यहां पर कम्पलीट यानी कि समाप्त हो चुका है और जो फाइनल जो रिजल्ट है वो आप लोगों के सामने यहां पर आकर तयार हो चुका है और इस जुबाइक के कुछ भी नहीं यहां पर इस बाइक का वाइजर है वो डे मैं जरूर हुआ है लेकिन वह भी इस भाई को निकालते टाइम इस बूल्डोजर यानि की जैसि वी की वजे से यह देमेज हुआ था और इसके आलावा यहां पर पिच्छे की साइड से भी इसका कुछ नहीं हुआ है यहां पर यह वह भी निकालते टाइम डेमेज हुई है लेकिन इस भाई के छे महिनों से कुछ भी नहीं हुआ चे महिने ये दफन रहे गई लेकिन इसके बावजूद कुछ भी नहीं हुआ गाईज यहां पर देखो किया हमने तो डालते वक्त नमक डाला था ताकि हमारी जो गाड़ी है व नमक भी एकदम सही कंडिशन के अंदर है तो आप लोग देखो किया जहां-जहां से में मीट्टी अटा रहो ना इसका इंजन आपको दिखा देता हूं इंजन बिल्कुल फ्रेस भाई एक स्क्रेच तक नहीं है और सब कुछ रेडी है इसका यानि कि यह जो बंपर होता है इस मैं आपको बता देता हूं कि जो टायर है ना उनकी हवा भी बिल्कुल कम नहीं हुई वैसी के वैसे टायर है आप देख सकते हैं हवा में भी थोड़ा बहुत डिप्रेंस नहीं आया आगे का टायर और पीछे का टायर यानि कि छे माहिनों तक यह दफन रही कई मोसम चेंज पायू किया और अगर हम थोड़ा सा ध्यान रखते और केरफुली निकालते तो सायद यह हैंडल भी सुरक्षित निकल जाता हां तो गाईज एसी कंडिशन के अंदर हमारी भाइक अभी जमिन से बाहर आ चुकी है और गाईज जब हमने इस बाइक को अंदर डाला था उस व वीडियो को लाइक कर देना और आपके वीडियों अग में इसे खुरापाति अईडिया जय कोई छे महिने के लिए और चीज दफन करनी है ना उसके बारे में बर के कमेंट करो बिल्कुल तब तक के लिए हम मिलते हैं किसी और धमाकेदार टोपिक के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जे जवान, जे किछान, जे इंदुस्तान भाई फूल अभी भी है, छे महीने के पहले के पूल है